नमस्कार, स्पोर्ट्स नेपाल को और क्वेवटा वीडियो मा यहालाई हार्दीक स्वागत छा। एक समय नेपाली बैटर ले भारती ए ठोलीलाई पुरे दबाब मा राखे का थिये। नेपाल ले एवटा ठुलोई तिहां स्रच ने थियू। आजा हामी नेपाल ले भारत्चंगा हार्णुका मुख्य कारण हरु का विशेमा छल्पल गरने छौ। विडियो लाई अंतिम सम्महेरे दा साथ दिन होला। पहिलो विकेट का लागी रितुराज गाइकवार्ड र एसेसपी जैसवालले नोव अबर पांच बलमा एकसे तीन रन को सतकीय साजेदारी गरी सकी का थिये। देथ ओबर अर्थात अंतिम पांच ओबर मा भारत ले 64 रन बनाएको थिय। 15 ओबर सक्तिदा भारत एकसे 38 रन मा तीन विकेट गुमाएको अबस्तामा थिय। नेपाल ले पईलो पाउर प्ले को 6 ओबर र देथ ओबर को 5 ओबर गरी जम्मा 11 ओबर मा एकसे 37 रन खर्चिदा एक विकेट मात्रे लिएको थिय। तेसे को कारण भारत ले विसाल योगफ़ल बनाऊना सफल भायो। एदी नेपाल ले डेथ ओबर र पाउर प्ले मा रामरो गर्न सके को भाये। भारत एकसे 37 री असी को आसपास मा समेटी ने थिय। स्कोर बोड मा रन कम हुदा बैटर को मनोबल पनी फरक हुन थिय। अरेक बल मा ठुलो सट खेलनो परने जोखिम हुने थिये न। तेस्ते 14 नमर मा जयसवाल को विकेड लिना न सकनू। नेपाल बिरुदा SSP जयसवाल सुरुआत देखिने आक्रमग बने का थिये। नेपाल को जीतमा उनीने बाधग बने। उनी बायेक अन्ये बैटर रन बनाउना संगर्स गरी राये का थिये। रितुराज गाईकवार 23 बल मा 25 रन, तिलक बर मा 10 बल मा 2 रन, रन निते सर मा 4 रन मा आउट भाये का थिये। सिबम दुबेले 19 बल मा 25 रन बनाएका थिये। रिंकु सिंगले भने 15 बल मा 24 चोवका र 4 शक्का सईथ 37 रन जोडे का थिये। SSB जैसवाल बायेक अन्य कुनैपनी बैटर ले खुलेरा रन बनाऊना सके का थिये नन। तर औरको एंड बाटर जैसवाल ले लगातार आक्रमक इनिंग्स खेल दे विसाल योगफल मा पूरियाए। जैसवाल लाई समय में आउट गरना सके का भाये भारत उक्त योगफल मा पूगना सकने थिये न। रा नतिजा हमरो पक्छे मा हुने सक्थियो। तिन नम्मर मा कुसल मललर रोईट एके ओबर मा आउट हुन। नेपाल को हार को मुखे कारन कुसल मललर रोईट पोडेल एके ओबर मा आउट हुन। पनी हु। नेपाल लाई अंतिम दस ओबर मा जीत का लागी एक से तिसरन चाईएको थियो। मंगोलियार माल्दिफ्स विरुदा सांदार प्रदसन गरेका दुई प्रमुख बैटर रोईट रोईट र कुसल मललर क्रीज मा थिये। तर एगारां ओबर मा इस्पिनर रवी विस्नोई कुसल मललर रोईट पोडेल लाई आउट गर देए नेपाल लाई जीत बाटर ठाडा बनाएका थिये। मललर चोथो बलमा क्या चा आउट हुनुदा रोईट अंतिम बलमा लवी डबलू आउट भाए। मध्यक्रम का प्रमुख बैटर एके उबर मा आउट हुदा नेपाल दबाब मा परेको थिय। क्रिकेट मा यो असंबब भने हुईनुदा दिपेनर सिंग अईरी ती बैटर हुन जसले मंगोलिया विरुदा नोव बलमे अर्दसतक हाने का थिये। उक्त अर्दसतक क्रिकेट इतिहांस के सरबादिक छीटो अर्दसतक थिय। यो अवस्ता बाटर दिपेनर सिंग अईरी ले नेपाल को जीत गराऊना सक्थे। तर पन्रों ओबर को दोस्रो बलमा स्पिनर विश्नो इलाई ठुलो सर्ट हान नखोजदा दिपेनर क्याच आउट भए दिपेनरा आउट भए संगय जीत को संभाबना लगबग सकीएको थिय। अरको तरफब बलिंको अंतिम ओबर मा मोमेंट भारत को पक्षे मा गएको थिय। 19 ओबर मा भारत 117 रन मा चार विकेट गुमाएको अवस्ता मा थिय। तर अंतिम ओबर मा रिंकु सिंगले अविनास बोहरालाई एके ओबर मा दुई चोका रा दुई छका हान दे कुल 25 रन जोडे रा खेल को पुरे मोमेंट भारत को पक्षे मा बनाये का थिय। 20 से रन को योगफल कटाऊं दे स्कोर बोड को दबाब समेत राहे का थिय। ट्रिकेट मा मोमेंट निके महत्तोपुर्ण हुन छा। अंति मोबर मा बोलिंग मा मोमेंट गुमाउनू पनी नेपाल को हार को कारण बन्न पुग्य। तेस्ते हामिले एक नमर मा अमपायर को बिवादित निर्णय लाई राखे का छौू। नेपाल रब हारत बिर्णद को खेल मा अमपायर को नेणाए पनी नेपाल लाई घातक मन्य। ते दी वी उपलब्द नहूदा खेल मा कमजोर टोलीलाई सदे अन्याए परने गर्दच्छौ। अम्पाय दे नेडाय लिदा ठुला टोलीलाई ध्यानमा राखने करद छन। नेपाल लाई कुसल भूर्टेल ले शुरुआ देखिने रामर आस दिलाये का थी। उनी अंतिम सम्मर्टिक दा नेपाल को जितको आस रहन थू। स्पिनर साई किसोर को नबं ओबर को पांचन बल मा कुसल भूर्टेल इसकूप खेलने धुनमा सर्ट फाइनल मा आबेस खान बाट क्याच आउट हुन अपुगे। तर कुसल को क्याच थीए न। आबेस खान ले उक्त क्याच जमिन मा टेकाउदे लिये का थीए। अंतराश्चे क्रिकेट मा बल ले जमिन छोएको जमाने एसलाइ क्याच मानी देना। तर अंपायर ले उक्त क्याच वीडियो मा रिप्ले नहेरी आउट दिये का थीए। कुसल 22 बल मा चार चौवकार एक छका सईत 28 रन मा आउट भए। उनले समय लेर विपक्षी बलर को जानकारी ली सके का थीए। रन हानने करम मा उनी अंपायर को गलत नेनाएको सिकार बन नखुगे। तर अंपायर ले तेसमा कुने पने चासो नहे राखे नन। उप्ता अपिल लाई सिधे नकारी दिये। तर अजे पनी रिप्ले मा हेर्दा सरा सर्ट्यों अल्बी डबलो आउट देकिन छ। दर्शक ब्रेन इता थिये हमिलाई लागे का पांच कारण हरू। तपाय हरू को नजर मा अन्ये केके हुना सक्छन ती कारण हरू। जसले गरदा हमिले भारत चंगो खेल हार न पुगिय। नेपाल ले आगामी खेल मा केके सुधार गर्नो पर्श कमेंट गर्ना न भूलनु होला। तेस्ते आजा हमिले प्रस्तुत गरेको वीडियो यहालाई कस्तो लाग्य। सुजाब सलाहर प्रतिकिरिया दिनापनी न भूलनु होला। तेस्ते नेपाली खेलकुत समन्दी संपुर्ण जानकारी को लागी हमरो च्यानल ले सस्क्राइब गरी हमी संगे रहनु होला।